गादरबल के वस्कूरा में रहने वाले लोगों ने बिजली की पूरी हालत को लेकर आवाज इठाई इस्थानी लोगों का कहना है कि बिजली विभाग में उनके गाउं के तरफ इल्कुस तवज्जो नहीं थी गाउंवालों का कहना है कि विजली की तारे जहां तहां पेडों पर और लगडी की खंबों पर अठकी रहती है जिसे किसी भी समय कोई भी अन्होनी हो सकती है कि लोगों का कहना है कि उन्होंने की बाड सिथ बात तो लेकर शिकाइट दी की लेकिन उनकी बाते सुनने वाला कोड नि Earn लोग का ए मुत्छा जल से जल दूज कहों में बिजली कि ऊपता को ती सिंतरे हैं पांचायद बार शस्त यह को रखातम तर बेजिए एडिमिटरेशन दिया इस रहस्पांट मागा रहस्पांट मेरा कि एकजन सहब भशेगा हैं सुष्ट करा काल सबस्कार परसनल यावर पर चमुहिं के लिए यहां यहां लागने कि इस खासकर सों हालके वास कुरा इस आंध जो यहां मसला है आपने उठाया बिजली का मसला है यह पिछले 5-6 सालों से ऐसा ही मतलब बड़ा हुआ है मगर जो सरकार ने हमें पियार आइज को जो पिछले साल यहां कुछ एमाउंट डाला था हमने अपने हलके जो हमारा यह वास कुरा ए हलका है इसमें हमने बहुत से मतलब काम किये हैं एक ट्रनसपार्मर मलिक महला में प्रॉब्लम थी उसको य मसला है पिछले पांच सालों से इन बेचारों को गोनोंगों मुखिला से दो चार है क्योंकि उनकी जो सप्ले लाइन है पावर बहुत ही कम आता है इसमें इसके लिए हमने मतलब छे लाग चालीस हजार रुपे इस साल रखे हैं अभी वो टेंडरिंग के प्रॉसेस में वो एडिमिस्टेशन है मतलब पूरा तावन नहीं करते हैं सरपंजों के साथ या बीडीसी चेयर परसनों के साथ सिर्फ जब जंडा लहराना होता है तो बीडीसी मतलब आगे-ागे होना चाहिए हमारे सरपंज साहब आगे-ागे होना चाहिए बाक जो डेवलोपमेंट के जब उनको मतलब बुलाते हैं बीडीसी चेयर परसनों उसको या हमारे सरपंज साहबान को जब उनने कहा था जब यहां अबरिगेशन अब थर्टी सेवन्टी हुआ या थर्टी फाइवे उस उनने का यहां नया कश्मीर मतलब देखने देखने को नहीं लग रहा है अभी वैसा का वैसा कोरॉप्शन है मतलब अभी वही पराणा सिस्टम है अभी नया कुछ नहीं